Everyone, welcome to digital GK classes. तो मॉर्निंग में जो मैंने मैथ की क्लास जो है कराया था, प्लस सुबह में हिंदी पैडागॉजी की क्लास, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बहुत ट्रिकी क्वेश्चंस हैं जो कि ऑनलाइन एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। तो वो क्लास जरूर करना, क्योंकि अगर आपने हर दिन प्रैक्टिस नहीं की है तो आप CTET में अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। प्लस आज जो है मैं आपको इंग्लिश का जो पैसेज है, आपको पता है कि इंग्लिश जो है बहुत से लोगों को पहले ही डर लगता है कि पता नहीं कैसे होगा, खास करके पैसेज से, क्योंकि पैसेज जो है समझ में नहीं आता है। तो आज जो है मैं आपको बताने वाली हूँ, भले से आपको इंग्लिश बिल्कुल भी ना आती हो, आपको इंग्लिश का अर्थ तक ना पता हो, बट आपको क्या करना है, केवल सेंटेंस को पकड़ना है और आप पूरा पैसेज जो है सॉल्व कर लेंगे। कैसे, वो मैं आपको पूरा अच्छे से समझाने वाली हूँ, क्योंकि आपको पता है इंग्लिश में 15 नंबर का पैसेज और 15 नंबर का पैडागॉजी आता है। 15 नंबर का पैसेज अगर किसी का भी गलत होता है तो वो CTET में स्कोर नहीं कर सकता है, क्योंकि पैसेज जो है, मान लीजिए पैडागॉजी तो आता ही है टफ, इसमें कोई दो बात नहीं है, क्योंकि पैडागॉजी के कुछ लैंग्वेज जो है किसी को भी समझ में नहीं आता है। बट पैसेज ऐसा है कि पैसेज जो है आपको इसी में से नकल करना है, और बहुत से बच्चे जो हैं वो इतना प्रैक्टिस कर लेते हैं पैसेज का कि उनका इसमें गलत नहीं होता है, इसी वजह से उनका CTET जो है वो क्लियर हो जाता है। आज जो है मैं आपको एकदम बेसिक में समझाऊंगी, क्योंकि मेरा खुद का जो है पेपर, अ, लैंग्वेज वन एंड, अ, मतलब पेपर वन पेपर टू दोनों में मैंने इंग्लिश ही सब्जेक्ट रखा था, क्योंकि पर्सनली मुझे इंग्लिश काफ़ी ईजी, ईजी लगता है, क्योंकि इसमें आपको कुछ याद नहीं करना है, बस आपको समझना है। और इंग्लिश मेरा ठीक था पहले से, इस वजह से मैंने इसको अपना जो है दोनों में इंग्लिश रखा था, बस क्योंकि मुझे इतना पता था कि इसमें अगर मैं नहीं भी पढ़ी तो भी मैं स्कोर कर सकती हूँ। तो ये मेन रीज़न है। पैसेज जो है मेरे हमेशा से सही हुए हैं, चाहे वो ग्रामर हो चाहे जो भी, क्योंकि टेंथ से ही जो है ग्रामर हमारा आपको पता है, टेंथ इलेवन ट्वेल्थ बहुत अच्छे से ग्रामर सिखाया जाता है, तो वह, वहीं से वो स्ट्र-, जो है स्ट्रांग हो जाता है। बट फिर भी जिसने अभी तक बिल्कुल भी ग्रामर नहीं पढ़ा है, इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती है, पैसेज एकदम टफ लगता है, आज अगर मैं मेरी जो ट्रिक्स आपने फॉलो की, आप खुद देखना हर दिन आपको जो है ऐसे ही करना है, आपका इंग्लिश बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। तो चलिए करते हैं। और Telegram और इंस्टा का लिंक दिया हुआ है, Telegram में जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे मैं क्वेश्चंस कुछ भी आता है, क्लासेस के नोटिफिकेशंस वगैरह सब, अ, उन सब का लिंक जो है मैं Telegram में ही डालती हूँ, ताकि आप जो है अप टू डेट रहें हर क्लासेस से। एक दिन में सारी क्लासेस भी लेती हूँ। अभी रात में जो है 8 बजे एसएसटी की क्लास होगी, तो आपको पूरी क्लासेस देखनी है। प्लेलिस्ट जो है चैनल पे एकदम बना हुआ है सारे सब्जेक्ट्स का, हर एक प्लेलिस्ट देखिए अच्छे से, बहुत अच्छे टाइप्स के क्वेश्चन हैं। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए इसमें जो है दो पैसेज आएगा, आपको पता ही है दो पैसेज आता है। कभी जो है एक पैसेज से 8 क्वेश्चन पूछ लेगा तो दूसरे से 7, कभी-कभी ऐसा होगा कि एक पैसेज से 9 क्वेश्चन आ जाएगा, तो ये ऐसा होता है, बट टोटल 15 ही आएंगे। तो चलिए हम देखते हैं, जो सबसे थोड़ा सा टफ था वो वाला पैसेज आज मैंने लिया है, क्योंकि मैं आपको अगर ये टफ सिखा सकती हूँ तो इसका मतलब ईजी तो आप कर ही लेंगे।
पैसेज करने की हमेशा एक ट्रिक याद रखिएगा, चाहे कोई भी टीचर बताए, बट आपको मैं जो चीज़ बताऊंगी वो एकदम सही है, प्रैक्टिकल है। मैं कोई भी चीज़ आपको यहाँ पर खुद किया, मैंने किया हुआ है कई बार, इसलिए मैं आपको बताती हूँ। बहुत से लोग आपको बोलेंगे कि सबसे पहले स्टार्ट कर लो पैसेज पढ़ना, पैसेज को पढ़ लो, एक बार ना समझ में आए दूसरी बार पढ़ लो, तीसरी बार पढ़ लो। क्या इतना टाइम होगा CTET में? बिल्कुल भी नहीं। बहुत लेंदी पेपर आता है, चाहे वो पैडागॉजी का सेक्शन हो, कोई भी सेक्शन हो, इतना समय नहीं होता है कि आप बर्बाद करें। और लास्ट में जो है जो टाइमर चलता है ना, उसका प्रेशर तो अलग ही होता है। ये बिल्कुल नहीं करना है। क्या करना है सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ। बस एक बार आपने पैसेज पढ़ा, आपका पेपर सॉल्व हो जाएगा। हाँ, ये हो सकता है कि इन केस अगर आपको बिल्कुल भी पैसेज नहीं समझ में आया तब आप दोबारा पढ़ेंगे, बट कब पढ़ेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ना है। क्यों ऐसा मैं बोल रही हूँ? क्योंकि हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, पैसेज से सारे क्वेश्चन जो है नहीं होते हैं। दो से तीन क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो ग्रामर के बेस्ड होते हैं। तो हम पूरा पैसेज क्यों पढ़ के अपना टाइम वेस्ट करें? मान लीजिए इसमें दो क्वेश्चन जो है, देखिए यहाँ तक तीन क्वेश्चन आपको ग्राम पैसेज से मिला। अब ये नीचे का देखिए, ये जो है ग्रामर का क्वेश्चन है। अब यहाँ भी देखिए, ये भी ग्रामर का है, ये भी ग्रामर का है। तो पहले क्वेश्चंस को एक बार जो है पढ़िए, देखिए कि आखिर में क्या सारे पैसेज से हैं, और अगर सारे नहीं हैं तो फिर भी आपको पूरा नहीं पढ़ना है। मान लीजिए पहला आपने पढ़ा और दूसरा दो क्वेश्चन सबसे पहले आप पढ़िएगा। मैं यूजुअली क्या करती हूँ कि तीन क्वेश्चंस पढ़ लेती हूँ और पढ़ती ऐसे नहीं हूँ। मान लीजिए ये पहला क्वेश्चन है, आपको केवल एक दो इंपॉर्टेंट वर्ड्स अपने दिमाग में फिट करना है कि हाँ इस क्वेश्चन में ये वर्ड है, इसमें ये है। इससे क्या होगा कि जैसे ही आप पैसेज पढ़ेंगे और जैसे ही ये वर्ड्स आपको दिखेगा, आप तुरंत वहीं पर रुक जाएंगे, तुरंत उसका क्वेश्चन का आंसर जो है टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे, फिर नीचे आएंगे, फिर जैसे ही आपको ये वर्ड्स मिले उसका आंसर देखेंगे और तुरंत रुक के वो क्वेश्चन टिक करेंगे। तो ये ऐसे क्या होता है कि आपका जो है आंसर सही होने की जो है चांसेस हंड्रेड परसेंट हो जाता है। और पूरा क्वेश्चन बार बार पढ़ने पे क्या होता है, टाइम जाता है और आंसर गलत होता है। तो ये ट्रिक है, यही फॉलो करना है। चलिए अब मैं इसको आपको एकदम अच्छे से सब कुछ करके दिखाती हूँ, तभी समझ में आएगा। तो चलिए क्या करना है, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ना है। What usually happens to the gifts he she receives. बहुत से लोग बोलेंगे कि इसका मैम मुझे मतलब इंग्लिश का जो है हिंदी का मतलब नहीं समझ में आता है। डोंट वरी, आप यहाँ पर अनुवाद या ट्रांसलेशन करने नहीं आए हैं, हमको केवल जो है नहीं अर्थ आता है कोई बात नहीं, आपको वर्ड्स पकड़ना है। अब इसमें से क्या वर्ड्स पकड़ना है, आपको एक गिफ्ट पकड़ लीजिए, ही शी रिसीव्स और हैपन, मतलब कोई किसी को गिफ्ट मिलता है तो क्या होता है, क्या घटता है, क्या हैपन्स होता है, यूजुअली क्या होता है, आपके दिमाग में आ गया होगा। दूसरा क्वेश्चंस, वर्ड्स को याद रखिएगा बस, तब भी काम चल जाएगा। दूसरा, the gift received by the writer was, मतलब इसको याद रखिएगा कि राइटर को जो the gift received by the writer was, कौन सा गिफ्ट जो है राइटर को जो है रिसीव हुआ था, ये आपके दिमाग में आ गया कि एक तो कौन सा गिफ्ट मिला था, दूसरा यूजुअली क्या होता है, हो गया। और एक तीसरा क्वेश्चन है, ये भी देख लीजिए, Why do you not very much care for it when you receive a shirt और a kurta as a gift? एक बार नहीं क्वेश्चन समझ में आया तो आप क्वेश्चन को दोबारा पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसमें इतने छोटे क्वेश्चन में टाइम नहीं वेस्ट होगा। चलिए दोबारा पढ़ते हैं। Why do you not very much care, मतलब क्यों हम बहुत ज़्यादा केयर नहीं करते हैं। When you receive a shirt और a kurta as a gift, जब हमको कोई शर्ट या कोई कुर्ता जो है गिफ्ट देता है। अब आप देखो, नहीं पूरा क्वेश्चन तो आपके दिमाग में दो तीन वर्ड्स तो आ ही गए कि यूजुअली क्या होता है जब गिफ्ट मिलता है, राइटर को क्या गिफ्ट रिसीव हुआ था, और दूसरा वो शर्ट और कुर्ता, बस नाम भी याद रखेंगे काम आपका चल जाएगा। अब एक बार पैसेज पढ़ूंगी और सारे के सारे आंसर जो है वो सही हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और इसका अगर आपको मतलब हिंदी नहीं समझ में आ रहा है कोई बात नहीं, आप वर्ड्स तो देख ही सकते हो ना कि ये वर्ड्स कहाँ पे आया है। और अगर हिंदी समझ में आ रही है थोड़ी बहुत तो बहुत अच्छी बात है। तो चलिए ये करते हैं। The other day I received an unusual and very gratifying gift, मतलब अ, दूसरे दिन जो है मुझे बहुत अच्छा गिफ्ट अन-, अनयूजुअल था और वेरी ग्रेटिफाइंग, मतलब ग्रेटिफाइंग का मतलब ये होता है कि बहुत जिस, जिस गिफ्ट से आपको संतुष्टि मिल रही हो, वैसे टाइप्स के गिफ्ट होते हैं कुछ जो कि आपको बहुत अच्छा लगे, वैसा गिफ्ट था। I was given a tree, क्यों I was given a tree, मैंने जो है एक, अ, ट्री गिफ्ट किया, ये इसके स-, अ, सेंड, वो कॉन्टेक्स्ट में है कि the other day I received an unusual and very gratifying gift, I was given a, a tree और rather I was given half a dozen trees. अब आपको यहाँ पे मैं अर्थ नहीं बता रही हूँ, आप बस वर्ड से देखिए क्या क्या चीज़ें इसमें आ रही हैं। I was given a given half a dozen trees, मतलब ट्रीज की बात हो रही है कि जो है गिफ्ट जो में क्या दिया है, पेड़ दिया है, और या फिर हाफ अ डजन भी क्या दिया है, ट्रीज गिफ्ट दिया है। Which would be planted on my behalf, मतलब शायद अगर मैं आपको आपकी भाषा में समझाना चाहूँ एकदम बेसिक में, तो इसका मतलब यही हुआ कि शायद उसी ने उसको प्लांट किया होगा, इतना आप समझें। ये टूटी फूटी भी अगर आपको हिंदी समझ में आए ना तो भी काम चल जाएगा, वैसे ही मैं आपको समझा रही हूँ। I had been invited to give a talk to an organisation. I had been मतलब कोई इनवाइट हुआ होगा to give a talk to an organisation, मतलब किसी ऑर्गेनाइजेशन में इनवाइट किया गया होगा बात करने के लिए। चलो ठीक है, इतना समझ में गए। अब ये नहीं आप ढूंढना कि किसको क्या, आपको वर्ड्स देखना है। After such events the speaker, मतलब इवेंट्स के बाद जो the speaker is usually given a token gift. Give का मतलब क्या होता है, देना, और token gift. Sometimes the gift is that of a pen, कभी कभी वो गिफ्ट क्या होता है, एक पेन होता है, या फिर समथिंग यूजफुल, कुछ भी जो आपके काम, काम में आए। लोग ऐसे ही तो गिफ्ट देते हैं। और सबसे पहले किस चीज़ की बात हो रही थी कि जो प्लांट हो गया या फिर डजन ऑफ प्लांट्स के जो प्लांट ट्रीज होते हैं वो गिफ्ट देने की। यहाँ पर आप समझ गए होंगे। Often the gift is in the form of a Plaque or similar commemorative token. Often का मतलब क्या होता है, प्रायः जो कुछ गिफ्ट होते हैं वो किस फॉर्म में होते हैं। अब प्लेक का मतलब अगर आपको ना समझ आए तो भी आप कर सकते हैं, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। प्लेक का मतलब ये होता है कि कोई भी फ्लैट पीस ऑफ स्टोन, मतलब स्टोन की कोई जो है पत्थर जिसका कोई फ्लैट पीस हो, या फिर मेटल, मेटल मतलब कोई भी धातु उसकी कोई फ्लैट पीस हो, यूजुअली विथ नेम्स, जिस पर आप देखे होंगे कि बहुत सारे ऐसे होते हैं जिसमें नाम लिखा होता है, पूरा डिटेल लिखा होता है, जो कि प्लेक का मतलब क्या होता है कि दीवार में लगाई गई। आपने देखा होगा घरों में दीवार में जो है ऐसे लगाया गया होता है स्टोन का या फिर किसी मेटल का, वहाँ पे गिफ्ट वगैरह रखने के लिए कोने में लगा होता है, सबके घर में होता ही है। तो इसमें वही बात हो रहा है। प्लेक अब समझ गए होंगे आप। Often the gift is in the form of plaque or similar commemorative token, मतलब उसी के सिमिलैरिटीज में होता है टोकन जैसा। However well meant, such gifts are destined to gather dust in forgotten corners. ये किसकी बात कर रहा है, ये ये जो फॉरगेटन वर्ड है ये भी आपको ध्यान रखना है, ये किसके बारे में ये लाइन लिखी हुई है, हाउएवर वेल मींट वाला, प्लेक के ही संदर्भ में। इसका मतलब यही है कि जो ऐसे गिफ्ट्स कुछ होते हैं जो दीवार के कोने में लगाई होती हैं, ऐसे गिफ्ट्स जो होते हैं वो इकट्ठा तो होते रहते हैं together, dust in forgotten corners, मतलब कोने में जो है ऐसे गिफ्ट इकट्ठे होते हैं और हम उसे क्या होते हैं भूल जाते हैं। फॉरगेटन वर्ड आ गया है, जिसको ना भी हिंदी समझ में आए तो भी आप ये फॉरगेटन वर्ड से तो आइडिया लगा ही लेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं। Which is why I was agreeably surprised to be given a scroll which attested that in a designated plantation established for the purpose, 6 trees would be added in my name as part of green movement being sponsored by the organization. अब आपने देखा होगा फॉरगेटन तक कि ऐसे कुछ गिफ्ट्स होते हैं जो कॉर्नर में लगा के भूल जाते हैं। विच इज़ वाई, इसीलिए जो है आई वॉज एग्रीबली सरप्राइज, कि मैं जो है सरप्राइज हो जाती हूँ, to be given a scroll which attested that, कि ऐसे कुछ टाइप्स के जो हैं हम जो दें वो जैसा कि वो कैसा अटेस्टेड हो, that in a designated, designated plantation establish for the purpose, कि आप किसी पर्पस के लिए क्या करो, प्लांटेशन वगैरह जो है डिजाइन करो जिसमें 6 ट्रीज हो, would be added in my name, मतलब मेरे नाम से 6 ट्रीज जो है वो ऐड हो, एज पार्ट ऑफ ग्रीन, जो कि ग्रीन मतलब movement being sponsor by the organisation, जो कि स्पॉन्सर किसके द्वारा हो, ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हो। तो इसका आप मोटा मोटा तो समझ गए होंगे कि इसी वजह से क्या करना चाहिए, कुछ प्लांट ट्रीज जो है मेरे नाम का हो जिसको स्पॉन्सर करे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं दोबारा, मैंने एक बार भी ऊपर मैं नहीं गई हूँ, मैं आपको पहले समझा रही हूँ। अब ये देखिए नीचे, in an increasingly environmentally conscious world the gift of a living tree or plant makes for a perfect present. इसी वजह से जो गिफ्ट में अगर आप किसी को भी ट्री दे रहे हो, प्लांट दे रहे हो, तो वो एक बहुत परफेक्ट प्रेजेंट हो जाता है। The tradition of giving and receiving gifts has increasingly become a highly evolve marketing exercise. अब यहाँ पर क्या बात हो रहा है कि जो ट्रेडिशन है, आप किसी को दो या किसी से गिफ्ट लो, वो इन वो बढ़ रहा है, become a highly evolve marketing exercise कि अब वो आप इतना बस समझ लो कि वो मार्केट एक्सरसाइज में क्या हो रहा है, इवॉल्व हो रहा है। बट सबसे अच्छा प्रेजेंट क्या है कि प्लांट या ट्री।
अब हम एक बार जो है क्वेश्चंस को देखते हैं, क्योंकि नहीं तो फिर आप भूल जाएंगे, तो इसलिए आपको आधा आपने पढ़ लिया, आप क्वेश्चन देखिए क्या क्वेश्चन कुछ मिला है। What usually happen to the gifts he she receives. जब भी इसको गिफ्ट, अ, जो है यूजुअली किसी को भी जब भी कुछ ऐसा गिफ्ट मिलता है तो क्या होता है, ही यूजेस देम, कि क्या वो इसका यूज करते हैं जहाँ पे उनको ज़रूरत हो, या फिर he gives them away as gifts to others, कि आप उसको दूसरे को गिफ्ट दे दें, या they are put away and forgotten, या फिर four he keeps them religiously and, uh, mementos, मतलब इसका तो कोई बात ही नहीं हुआ है। देखिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको क्या सोचना है कि जब भी यूजुअली क्या होता है, जब भी किसी को गिफ्ट मिलता है कि वो कोने में रखते हैं और भूल जाते हैं, they are put away and forgotten. ये देखिए इसका यहीं पर मैंने आपको अच्छे से बताया था, ये वाली लाइन अगर आप देखें कि क्या होता है कि अगर आप किसी को ऐसे कुछ दे देते हैं, प्लांट वगैरह आप देंगे तो वो इंसान नहीं भूलता है, बट कुछ ऐसे गिफ्ट्स होते हैं जो कि such gifts are destined together, वो इकट्ठा तो होते हैं, उसमें धूल लगती है और वो कॉर्नर में रख के हम भूल जाते हैं, कॉर्नर में रखे रखे उस पर धूल जमता है और वो भूल जाते हैं। यूजुअली क्या होता है, यही तो हैपन होता है और इसी की बात इसने इसमें किया भी है। अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा कि उसने ऐसा ही बोला है कि आप प्लांट वगैरह दोगे तो हो जाएगा, बट ऐसे कुछ गिफ्ट्स होते हैं जो लोग भूल जाते हैं। तो मिल गया आपका जो है एकदम इसी में से आंसर। अपने दिमाग से कभी भी पैसेज को मत सॉल्व करना कि क्या हो सकता है, आपको नकल करना है पैसेज में से। ऑप्शन वन जो है, option number three is right. एक क्वेश्चन हमारा एकदम सही है हंड्रेड परसेंट। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए twenty two, the gift received by the writer was, writer को जो रिसीव हुआ था वो किस टाइप का गिफ्ट था? और मार्केटिंग एक्सरसाइज, ये तो मैंने आप बताया है आपको कि अब जो है ऐसा इवॉल्व हो गया है, ये तो इसकी बात बिल्कुल भी नहीं हुआ है। एनवायरनमेंट फ्रेंडली या फिर वेरी एक्सपेंसिव या फिर gathering dust in a corner, ऐसा भी नहीं। जो, अ, राइटर को किस टाइप का रिसीव हुआ है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली, क्योंकि इसमें किसकी बात हो रही है, अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा हो तो प्लांट्स की बात हो रही है कि सिक्स ट्रीज जो है मेरे नाम से जो है एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो है स्पॉन्सर किया जाए। आप अगर ये वाली लाइन पढ़े होंगे, six trees would be added in my name as part of green movement being sponsored by the organisation. ये बात भी अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो ऊपर भी आपने देखा होगा, यहाँ पर भी मैंने प्लांट्स की बात की है, तो इतना भी अगर किसी ने सोच लिया कि हाँ इस पैसेज में जो पॉजिटिव वर्ड है प्लांट्स के बारे में है कि प्लांट जो है अगर आप देते हैं तो बहुत अच्छा प्रेजेंट होता है, तो ऐसा ही जो है गिफ्ट किसको रिसीव हुआ है, by the writer was environment friendly. Option number two is right. देखा ये भी स-, ये भी एकदम सही हो गया है। अब एक बार ये क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। ये वाला था कि शर्ट और कुर्ता जब ये रिसीव होता है तो हम उसका ज़्यादा केयर क्यों नहीं करते हैं, तो अभी तक तो आया नहीं है, तो नी-, इसका मतलब आपको नीचे पढ़ना है। अब आप देखो क्या आप ऊपर गए एक बार और पढ़ने के लिए, बिल्कुल भी नहीं, आपका टाइम भी बच गया। तो चलिए ये देखते हैं।
In an increasingly environmentally conscious world the gift of a living tree और plant makes for a perfect present. यही बात हो रहा है कि जो प्लांट वगैरह होते हैं सबसे अच्छा प्रेजेंट होता है। और ये तो मैंने यहाँ तक आपको बता ही दिया था कि जो बट आज क्या, आजकल क्या हो गया है कि धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है ये मार्केटिंग एक्सरसाइज में कि जितना महंगा आप गिफ्ट वगैरह दो, इतना तो क्लियर हो चुका। अब यहाँ से देखिए, apart from festivals like Diwali, Holi, Christmas, Eid and others, a whole new calendar of a celebratory events has been created to promote the giving of gifts. जैसा कि मान लो मदर डे हो गया, Father's Day, Teachers Day, Valentine's Day and so on, और भी जितने भी आते हैं तो उन सब पे क्या होता है कि लोग जो है सेलिब्रेट करते हैं, उसमें गिफ्ट वगैरह देते हैं। बट हमारे मतलब का इसमें कोई बात नहीं है, तो हम इसको ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हमें क्या करना है, हमको तो इसका आंसर ढूंढना है। इसलिए पैसेज में जो है ज़्यादा ज्ञानी नहीं बनना है, जो आपको पूछ रहा है बस उतना ध्यान से पढ़ो, नहीं तो आगे बढ़ो। What do you give to people, अब ये बात हो रहा है कि गिफ्ट क्या दोगे लोगों को, मतलब किसी को भी, किसी को गिफ्ट देना होता है तो उसमें क्या होता है, तो चलिए देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपका कोई फ्रेंड है, रिलेटिव है, स्पाउस है, हस्बैंड वाइफ, चिल्ड्रन बच्चे हैं, पेरेंट्स हैं, आपका कोई एम्प्लॉय है, clients, well wishers who have more और लेस एवरीथिंग, जिसके पास सब कुछ भी है या जिसके पास कम है, और at least everything that you could afford to give in give them as a gift, या फिर कोई ऐसी चीज़ जो आप जो है उसको अफोर्ड कर सकें एज अ गिफ्ट देने के लिए, या फिर अनदर शर्ट और कुर्ता, देखिए शर्ट और कुर्ता की भी बात इसमें आ गई है, अनदर बॉटल और सेंट और after shave, another box of chocolate, another any other, इसमें सारे गिफ्ट्स की बात किया गया है। अब मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे करना है। मान लीजिए गिफ्ट की बात ये आपना आपने पढ़ा, आपको बिल्कुल समझ में नहीं आया कि आखिर इसमें कहना क्या चाह रहा है पैसेज में। कई बार ऐसा होता है, तो वहाँ पे आपको दिमाग लगाना है। वो कैसे लगाएंगे, आपको तुरंत क्वेश्चन पे जाना है, दोबारा से पढ़िएगा मत, तुरंत क्वेश्चन पे जाइए और एक बार देखिए, एक बार फिर से पढ़िए। What do you not very much care of it, why do you when you receive a shirt और a kurta as a gift. जब हमको इस टाइप का कुछ भी गिफ्ट मिलता है हम केयर क्यों नहीं करते हैं। आप एक बार ऑप्शन पढ़िएगा, कई बार क्या होता है ना कि ऑप्शन से ही आपके आंसर निकल जाएंगे। कैसे, वो मैं आपको बताती हूँ। पहला देखिए, the giver had to spend a lot of money. कहीं पर भी क्या आपने इस पैसेज में देखा है कि बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की बात किया गया? नहीं, उसमें यह भी लिखा था कि लिस्ट, मतलब आप कम से कम पैसा खर्च करके भी गिफ्ट दे सकते हैं, या फिर जिसके पास नहीं है, या फिर जिसके पास ज़्यादा है, जिसके पास कम है, ऐसी बात हुई है। ऐसी बात तो बिल्कुल भी नहीं हुई कि spend a lot of money. दूसरा देखिए, दूसरा देखिए, you already have so many of them. एक क्या ये कंडीशन हो सकता है कि आपके पास इसमें से ये जो भी ऑप्शन आपने बताया कि हमको क्या-क्या गिफ्ट देना चाहिए, शर्ट, कुर्ता, अनदर बॉटल और स-, और शर्ट, ऐसी चीज़ें, तो क्या ऑलरेडी हमारे पास ऐसा होता है, इस वजह से हम केयर नहीं करते हैं। मान लीजिए आपके पास ऑलरेडी शर्ट कुर्ता होगा तो आप केयर नहीं करोगे। तीसरा, you don't like the colour. Colour की तो इस गिफ्ट में कहीं आपने सुना है बात किया गया है कलर की कि ब्लैक कलर पसंद है कि व्हाइट कलर, कोई बात नहीं किया गया, ये भी ऑप्शन तुरंत काटिए। जिसका कोई बिल्कुल भी वर्ड यूज ना हो उसको तुरंत काट देना है। यही होता है पैसे सॉल्व करने का तरीका। फोर देखिए, you are not asked about your choice.
क्या यहाँ पर चॉइस की बात आई है? आप खुद ऑनेस्टी के साथ बताना कि इस इतने में आपको कलर, चॉइस या फिर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने की कोई बात आई है इस पूरे सेंटेंस में। अगर मैंने आपको पढ़ाया हो कि why do you give to people, कि what do you give to people, कि हमको लोगों को क्या देना चाहिए, तो ये सारे ऑप्शंस इसमें आए हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि वो जो है आप जिसके पास ज़्यादा पैसा वो भी दे सकता है, जिसके पास कम पैसा होगा वो भी दे सकता है। तो ये सारी बातें तो हुआ, हुआ ही नहीं है कि आपकी चॉइस क्या है, आपका कलर क्या है, या आपको बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना हो। ऐसा पूरे पैराग्राफ में कहीं भी ऐसी बात नहीं हुई है। तो कौन सी बात हुई है, कौन सा ऐसा रीज़न हो सकता है कि मान लीजिए अगर आपके पास पहले से जो है शर्ट या कुर्ता है तो आप सच में उसका उतना केयर नहीं करेंगे, बट अगर अभी आपको क्या हो, कोई बहुत ऐसी कोई गिफ्ट दे दे जो आपके पास ना हो, मान लीजिए आपको किसी ने फ़ोन दे दिया, आपके पास एक बहुत पुराना फ़ोन है और किसी ने अच्छा खासा फ़ोन दे दिया, आईफोन दे दिया, तो आप उसकी ज़्यादा केयर करोगे। बट मान लीजिए अभी आप जो है पंद्रह हज़ार का फ़ोन यूज करते हैं, कोई आपको पाँच हज़ार का फ़ोन दे दे तो आप उसका उतना नहीं केयर करोगे, ये नेचुरल है। बट आपको इसको अपने दिमाग से नहीं करना है, आपको इस पैसे से ही करना है। तो मैंने आपको बस समझाने के लिए चीज़ बताई है। तो you already have so many of them, so you not very much care for it when you receive a shirt और a kurta as a gift. और यही ऑप्शन को एलिमिनेट करना आना चाहिए, जैसे मैंने अभी एलिमिनेट किया, इसकी बात नहीं है तुरंत काटो, इसकी कोई बात ही नहीं की गई कलर वाला पैसेज में, इसको तुरंत काटो। फोर, इसकी भी कोई बात नहीं किया गया पैसेज में, तुरंत काटो, ना भी पता होगा तो आपका एक आंसर जो अपने आप बाहर आ गया। ये होता है काउंटर करना क्वेश्चंस को कि पहले ही गलत वाला हटा दो और जो बचेगा वही राइट होगा और उसको टिक करो और आगे बढ़ जाओ। बस ऐसे ही करना है पैसेज, बहुत सिंपल होता है। तो हो गया होगा अब आपको समझ, ऐसे ही आपको करना है पैसेज, बहुत ईजी होता है। फोर देखिए, अब देखिए हमको पैसेज बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, एक बार पढ़ा हमारा काम हो गया। यहाँ मैं करा रही हूँ इसलिए टाइम लग रहा है, आप डेली करोगे आपका टाइम बचेगा। मैं बस समझाने के लिए जितना ज़्यादा हो सके अच्छे से समझाऊँ, इस वजह से टाइम लग रहा है। द वर्ड ग्रेटिफाइंग मीन्स, अभी मैंने आपको बताया था ग्रेटिफाइंग का मतलब क्या होता है। देखिए कुछ जो है एंटोनिम्स मतलब विलोम और सिनोनिम्स मतलब समानार्थी शब्द, ये जरूर आता है और ये हम शायद बहुत पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, बचपन में से भी पढ़ते आ रहे हैं। जिसने नहीं भी पढ़ा हो आपको क्या करना है, आपको इसका मतलब नहीं पता तुरंत कॉपी में नोट करो ग्रेटिफाइंग, उसके सामने उसका मीनिंग लिख दो। सबसे बेस्ट तरीका होता है, मैं जब CTET का कर रही थी कुछ कुछ वर्ड्स मुझे नहीं समझ में आते थे, मान लीजिए इंग्लिश का मुझे नहीं समझ में आया इसका मतलब, मैं उसको लिख लेती थी कॉपी में ताकि कभी ऐसा वर्ड आ जाए तो मैं इसको गलत ना करूँ। बस यही ट्रिक आपको भी करना है। तो मैं आपको इसका मतलब बताती हूँ, आप नोट कर लेना। इसका होता है सेटिस्फाइंग, मतलब कोई ग्रेटिफाइंग का मतलब होता है सेटिस्फाइंग, जिससे आपको संतुष्टि मिले। मतलब मैं अगर आपको ये पढ़ा रही हूँ और आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा तो आपको क्या होगा लास्ट में, आपको सेटिस्फैक्शन आएगा कि हाँ आपका टाइम जो था यहाँ पर क्या हुआ है, आपने सही इन्वेस्ट किया है। आप ऐसा नहीं बोलोगे कि अरे यार मेरा टाइम वेस्ट हो गया। उसको संतुष्टि बोलते हैं, किसी चीज़ को करने से जो संतुष्टि मिलती है। तो option number two is right. अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
सारे देखो क्या पैसेज वाले अब नहीं है, अब आपको अपने मन से ही करना है। The word destined means, destined को क्या बोलते हैं? डेस्टिनी। और डेस्टिनी का मतलब आप सभी को पता, हम यूज करते हैं, हमारी डेस्टिनी में क्या लिखा है, कौन सी जॉब मिलेगी, सीटेट क्लियर होगा या नहीं। तो डेस्टिनी का मतलब भाग्य होता है और फेट का मतलब भी भाग्य होता है। ये दोनों क्या है? सिनोनिम्स हैं, समानार्थी शब्द हैं। जिसे नहीं पता है वो नोट कर लेना। Fated, the word destined means fated. Option number one is right. 126, ये भी ग्रामर का है। Name the part of speech, आपको पार्ट ऑफ स्पीच का नाम बताना है। अंडरलाइन वर्ड मतलब जो अंडरलाइन वर्ड है इसको बताइए आप कि ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। हिंदी में जैसे संज्ञा सर्वनाम विशेषण आता है, वैसे इंग्लिश में भी noun, pronoun, adverb, preposition, adjective, conjunction ये सारे आते हैं। बट ये बहुत ईजी होते हैं। क्या आपको अलग से ग्रामर पढ़ना है? बिल्कुल भी नहीं। और ये गलती कभी मत करना कि आप पूरा ग्रामर पढ़ने लगो। पैसेज वगैरह करते रहिए। 60 भी पैसेज आपने कर लिया तो 120 क्वेश्चंस आपके ग्रामर के खुद तैयार हो जाएंगे और उसी में से वो आपको मिल जाएगा। तो विच क्या है? Which is why I was agreeably surprised. क्या ये विच जो है प्रीपोजिशन है? प्रीपोजिशन आपको पता होना चाहिए क्या होता है, जो वर्ड्स के बीच में कनेक्ट करने के लिए लगाते हैं। क्या ये एडजेक्टिव है? एडजेक्टिव का मतलब किसी की विशेषता बताना कि काला है, गोरा है, मोटा है, लंबा है, ये होता है एडजेक्टिव। प्रोनाउन क्या होता है? जैसे नाउन है, नाम, प्लेस, ये तो वैसे प्रोनाउन क्या होता है? He, she, it, this, that, which, who, ये सब क्या होता है? ये प्रोनाउन होते हैं। तो जब भी विच आए तो याद रखिएगा क्या होता है वो प्रोनाउन। और ये एग्जाम्पल्स जो हैं याद करने होते हैं, इसको समझना नहीं है, इसलिए मैं इसको याद करा रही हूँ आपको, याद रखिएगा विच जो है वो प्रोनाउन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे 27, ये देखिए, ये एरर वाले क्वेश्चन जो है वो आता है कि चार सेंटेंस देता है और बोलता है कि इसमें से गलती क्या है। अब इस गलती को कैसे ढूंढना है, क्या इसके लिए आपको पूरा टेंस पढ़ना है? नहीं, आपको अपना कॉमन सेंस बस यूज करना है, हो जाएगा। देखिए कैसे, पहला पढ़िए, your claim ought to succeed in that case the damages will be substantial. मतलब इसमें कुछ ऐसी बात हो रही है कि उसने क्लेम किया है कि succeed in the in that case the damage, जो भी डैमेज हुआ है उसको क्या कर लेगा, will be substantial. तो क्या मतलब समझना है हिंदी का? बिल्कुल भी नहीं। आप बस देखो कि इसमें गलती क्या हो सकती है। Your claim ought सही है, to succeed in that case the damages. अब आप यहाँ पर नोटिस करना कि जो डैमेजेस आया है इसमें ई एस लगा है और जो सक्सीड है इसमें ई डी लगा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे ई एस और यहाँ पे सक्सीड will be substantial, ये तो सही लग रहा है। इसका मतलब इन्हीं दोनों में क्या है, कुछ ना कुछ गलती है। किस में गलती हो सकती है आप वो पकड़ना है, वो देखते हैं। Your claim ought to succeed in that case the damages will be substantial. ये जो है will be मतलब ये फ्यूचर का टेंस है, इतना क्लियर हो जाएगा। डैमेजेस भी सही है, बट ये to succeed in that case नहीं होगा। क्यों? ये तो एक तो ये फ्यूचर का सेंटेंस निकला प्लस ये डैमेजेस, तो यहाँ पर भी ईडी नहीं होना चाहिए, यहाँ पर भी कुछ सक्सेस या ईएस ऐसा ही होना चाहिए, ईडी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ईडी आ गया तो क्या होगा, ये पास्ट में चला गया। तो अब आपको इतना तो समझ में आ जाएगा कि ये पहला और ये तो सही है, इन दोनों में कोई गलती है। तो इन दोनों की गलती आप कैसे पकड़ोगे, इससे पकड़ोगे। Will, will जो है जहां पर होगा वहां पे ई एस होगा, इसका मतलब ये जो है गलत है। क्यों? क्योंकि सक्सीड नहीं, सक्सेस ईडी नहीं होना चाहिए, वो गलत है। तो option number two is right. B जो है वो इसमें क्या बोला था, एरर आपको ढूंढना है कि Part of the following sentence में से किसमें एरर है, तो इस वाले पार्ट में एरर है और option number B is right. देखा, बस ऐसे ही करना है, नहीं टेंस आ रहा है कोई बात नहीं, थोड़ा सा दिमाग लगा लो कि ये विल है, यहाँ पे डैमेजेस है, ये सक्सीड है, इसी में गलती होगी ही, तो आखिर में कौन सा गलत हो सकता है, आपको बस ऐसे ही सोचना है। और एक बार सेंटेंस भी पढ़ लीजिएगा बस, और ये आप डेली मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए, मैं कराऊंगी, आपका बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, एकदम अच्छे से आ जाएगा। The writer was thrilled when he was given, जो राइटर है वो थ्रिल्ड हो जाता है। थ्रिल्ड का मतलब कुछ होगा, कुछ ऐसा पॉजिटिव वर्ड में तो होगा नहीं, थ्रिल्ड हो जाता है मतलब समझने की जरूरत नहीं है। व्हेन ही वॉज गिवन, क्या वो ट्री देने पे, सिक्स ट्रीज देने पे, या फिर पेन देने पे, या फिर प्लेक देने पे। अब देखिए प्लेक ही ऑप्शन होगा क्योंकि आपको मैंने पैसेज में ही पढ़ाया था प्लेक का मतलब कि कोई ऐसी चीज़, जैसे कि आप यहाँ पर देखो, ये रहा, ये वाला लाइन पढ़ो आप, often the gift is in the form of a plaque. अगर कोई गिफ्ट जो है प्लेक के फॉर्म में आप दे रहे हो किसी को, तो वो क्या होता है, वो लास्ट में कॉर्नर में पड़े पड़े जो है भूल जाते हैं लोग, धूल लगा होता है, तो ऐसे गिफ्ट का कभी भी मतलब नहीं होता है देने को। तो ये, तो ये प्लेक वाला वर्ड आपको यहीं से समझ में आ गया होगा। तो अब आप चलिए, और ना भी हो तो मैं आपको बताती हूँ कैसे करना है। ट्री देने पे तो कभी भी राइटर थ्रिल्ड नहीं होगा क्योंकि ये तो अच्छा गिफ्ट होता है। सिक्स ट्रीज देने पे भी नहीं होता है, ये हमारे काम में आता है। एक पेन भी अगर आप किसी को गिफ्ट दे रहे हो तो क्या वो बेकार चीज़ है? बिल्कुल भी नहीं, वो पढ़ने में कुछ यूजफुल कर लेगा। मतलब यूजफुल गिफ्ट से जो है राइटर कभी भी थ्रिल्ड नहीं होगा, बट एक प्लेक का जो है राइटर थ्रिल्ड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो जो है दीवार में, बाहर दीवार पे लगी लगी जो है भूल जाएंगे हम, उस पर धूल लगते रहेगा, वो किसी काम का नहीं है। तो ऐसे गिफ्ट जो है देने पे थ्रिल्ड होता है। बस इतने से आपको देखा, बिना मतलब समझे भी आप आंसर आराम से कर लेंगे। तो a plaque is a right answer, क्योंकि ये यही पूछा था। तो ये थे आज के क्वेश्चंस, आई होप आपको समझ में आया होगा। और आज का सेशन अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आगे के जो पैसेज मैं कराऊंगी आपको नहीं मिल पाएगा। और आपके एक लाइक करने से बस मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हाँ, आपको मेरी मेहनत जो है समझाने का मेरा तरीका है वो आपको पसंद आ रहा है, और आगे भी मैं आप सभी के लिए ऐसे ही और भी अच्छे से मेहनत करती रहूँ। तो आपको जो काम है वो ज़रूर कीजिएगा कि आपकी जो प्रैक्टिस करने की जो आप कोशिश है पैसेज को करने की, वो आप ऐसे ही करते रहिए मेरे साथ, आपका पैसेज जो है एकदम सही होगा। Thanks for watching.